हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं विवेक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel UP Pathshala पर। जैसे कि आप सभी को पता है, हमने डीएलएड सेकंड सेमेस्टर का मैथ स्टार्ट किया था, जिसमें मैं आपको दो यूनिट कंप्लीट करा चुका हूं, यूनिट वन और यूनिट सेकंड। ठीक है, आज हम यूनिट थर्ड के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, यूनिट थर्ड में हम पढ़ेंगे प्राकृतिक संख्याओं के बारे में, पूर्ण संख्याओं के बारे में, पूर्णांक संख्याओं के बारे में तथा परिमेय संख्याओं की अवधारणा के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबा दें। ठीक है, और यदि आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें तथा दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दिया करें। ठीक है, तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक है हमारा यूनिट थ्री, प्राकृतिक, पूर्ण, पूर्णांक तथा परिमेय संख्याओं की अवधारणा। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्राकृतिक संख्याओं की। प्राकृतिक संख्याएं होती क्या हैं। ठीक है, प्राकृतिक संख्याएं। ठीक है, अगर हम प्राकृतिक संख्याओं की बात करें तो प्राकृतिक संख्याएं को हम इंग्लिश में बोलते हैं नेचुरल नंबर। क्या बोलते हैं? नेचुरल नंबर्स। ठीक है, नेचुरल नंबर्स बोलते हैं और इन्हीं को हम बोलते हैं काउंटिंग नंबर। इन्हीं को क्या बोलते हैं हम? काउंटिंग नंबर्स। ठीक है, काउंटिंग नंबर्स मतलब जिनसे हम गिनती शुरू करते हैं। कहाँ से हम गिनती शुरू करते हैं? I think आप सभी को पता होगा, हम गिनती जो शुरू करते हैं हम वन से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो one two three four five six dot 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 infinite तक ये सारी की सारी संख्याएं हमारी क्या कहलाती हैं? सारी की सारी संख्याएं हमारी क्या होती हैं? ये प्राकृतिक संख्याएं होती हैं। प्राकृतिक संख्याओं को हम कैपिटल एन से डिनोट करते हैं और इसको सेट को डिनोट करने के लिए हम कैपिटल एन को रिप्रेजेंट करते हैं। और हमारा प्राकृतिक संख्याओं का जो सेट होता है वो क्या होता है? One two three four five six dot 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 infinite तक। ठीक है, तो सभी गिनती गिनती कहाँ से स्टार्ट करते हैं हम? One two three four five six, ना कि जीरो से। ठीक है, तो इसीलिए इन्हीं को हम काउंटिंग नंबर बोलते हैं, नेचुरल नंबर बोलते हैं और प्राकृतिक संख्या है। तो प्राकृतिक संख्या वे सभी संख्याएं होती हैं जो वन से स्टार्ट होके इनफाइनाइट तक, अनंत तक जाती हैं। ठीक है, I think आपको समझ में आया होगा प्राकृतिक संख्याएं क्या होती हैं। ठीक है, अब प्राकृतिक संख्याओं में एक होती है हमारी परवर्ती संख्याएं और एक होती है हमारी पूर्ववर्ती संख्याएं। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं परवर्ती संख्याएं। परवर्ती संख्याएं, अब परवर्ती संख्याओं को हम क्या बोलते हैं? उत्तरवर्ती संख्याएं भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? उत्तरवर्ती संख्याएं भी बोलते हैं, ठीक है। तो उत्तरवर्ती संख्याएं क्या होती हैं? देखो, उत्तरवर्ती या परवर्ती का मतलब है बाद में आने वाली संख्या है। जैसे मैंने आपसे बात की, जैसे मैंने आपसे बात की वन का उत्तरवर्ती संख्या क्या होगी, तो वन की उत्तरवर्ती संख्या क्या होगी? दो, ठीक है। और अगर हम टू की उत्तरवर्ती संख्या की बात करें तो टू की उत्तरवर्ती संख्या क्या होगी? तीन, ठीक है। और तीन की उत्तरवर्ती संख्या की बात करें तो कितनी होगी? चार। इसका मतलब क्या है, हम किसी भी संख्या की उत्तरवर्ती संख्या कैसे निकालते हैं? वन ऐड करके, ठीक है। तो प्रत्येक प्राकृतिक संख्याओं में अगर हम एक ऐड कर दें, जो भी प्राकृतिक संख्या है अगर उसमें हम एक ऐड कर दें तो उसके बाद हमें क्या मिलती है? उस संख्या की उत्तरवर्ती संख्या मिल जाती है, ठीक है। तो I think आपको उत्तरवर्ती संख्या का कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। इसी को हम क्या बोलते हैं? सक्सीजर बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है। चलिए अब दूसरी बात आती है हमारी, ये तो पहली बात थी उत्तरवर्ती संख्याओं की। दूसरी बात इसी में आती है हमारी, क्या होती है? पूर्ववर्ती संख्याएं। पूर्ववर्ती संख्याएं, ठीक है। पूर्ववर्ती संख्याएं क्या होती हैं? देखो, जैसे कि नाम से पता है हमें, पूर्ववर्ती संख्याएं मतलब पहले आने वाली संख्या है। जैसे अगर हम टू की बात करें, टू से पहले कौन सी संख्या आती है हमारी? वन, ठीक है। ये थ्री से पहले कौन सी संख्या आती है? टू। या फोर से पहले कौन सी संख्या आती है? थ्री। तो मतलब पहले वाली संख्याएं आने, पहले वाली संख्याओं को हम क्या बोलते हैं? किसी भी प्राकृतिक संख्या के जस्ट पहले वाली संख्या को हम क्या बोलते हैं? पूर्ववर्ती संख्याएं बोलते हैं। और पूर्ववर्ती संख्याएं किसी भी प्राकृतिक संख्या में से एक घटाकर प्राप्त की जाती हैं, ठीक है। तो प्रत्येक कोई भी प्राकृतिक संख्या है, अगर उसमें से हम एक घटाएं तो हमें उसकी क्या मिल जाती है? पूर्ववर्ती प्राकृतिक संख्या मिल जाती है, ठीक है। तो I think ये आपको समझ में आया होगा कि प्राकृतिक संख्याएं क्या होती हैं, उसकी पूर्ववर्ती संख्याएं क्या होती हैं और परवर्ती संख्याएं क्या होती हैं। यदि आपको यहाँ तक कोई दिक्कत परेशानी है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अगर नेक्स्ट बात करें हम संख्या रेखा पर, अगर हम प्राकृतिक संख्याओं को निरूपित करने की बात करें तो संख्या रेखा पर हम प्राकृतिक संख्याओं को कैसे निरूपित करेंगे उसके बारे में देख लेते हैं, ठीक है। संख्या रेखा पर प्राकृतिक संख्याओं का निरूपण, ठीक है। संख्या रेखा पर प्राकृतिक संख्याओं का निरूपण। जैसे मैंने एक संख्या रेखा खींच दी, ठीक है, ये कोई संख्या रेखा है और प्राकृतिक संख्या कितने से स्टार्ट होती है? वन से। One two three four five six seven, ठीक है। इस तरीके से हम क्या करते हैं, संख्याओं को, प्राकृतिक संख्याओं को संख्या रेखा। चलिए अभी तक हमने प्राकृतिक संख्याओं के बारे में सीखा था, अब हम नेक्स्ट संख्याओं के बारे में डिस्कस करते हैं जिनको हम बोलते हैं पूर्ण संख्याएं या होल नंबर्स। इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं? होल नंबर्स। तो सबसे पहले हम बात करते हैं नंबर दो, पूर्ण संख्याएं।
पूर्ण संख्याएं इन्हीं को हम बोलते हैं होल नंबर्स। ठीक है, होल नंबर्स क्या होते हैं उनके बारे में देख लेते हैं। ठीक है, होल नंबर्स क्या होते हैं उनके बारे में देख लेते हैं। होल नंबर्स अगर हम प्राकृतिक संख्याओं में जीरो को ऐड कर दें, ठीक है, अगर प्राकृतिक संख्याओं में हम जीरो को शामिल कर दें तो हमारे पास किसका सेट आता है, होल नंबर्स का सेट आता है। ठीक है, और होल नंबर के सेट को हम कैपिटल डब्ल्यू से डिनोट करते हैं। तो अगर होल नंबर के सेट की बात करें हम तो इसको हम कैपिटल डब्ल्यू से डिनोट करते हैं। और प्राकृतिक संख्या क्या होती है हमारी, one two three four five six dot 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 infinite तक। अगर इसके सेट में हम किसको ऐड कर दें, जीरो को और ऐड कर दें तो हमारे पास क्या आ जाती हैं, होल नंबर्स आ जाते हैं, पूर्ण संख्या आ जाती हैं। ठीक है, तो zero one two three four five six seven till infinite तक, अनंत तक क्या कहलाती हैं हमारी, पूर्ण संख्याएं कहलाती हैं। ठीक है, I think आपको पूर्ण संख्याओं के बारे में पता चल गया होगा। सिर्फ हमें प्राकृतिक संख्याओं में क्या ऐड करना होता है, सिर्फ हमें जीरो ऐड करना होता है, हमारे पास पूर्ण संख्या आ जाती है, होल नंबर्स आ जाते हैं। ठीक है, इसके बाद आती है हमारी नंबर तीन, पूर्णांक। पूर्णांक संख्याएं, इन्हीं को हम बोलते हैं इंग्लिश में इंटीजर्स। ठीक है, इसके सेट को हम आई और कैपिटल जेड से डिनोट करते हैं। ठीक है, तो अगर हम सारी की सारी होल नंबर्स लें, होल नंबर्स मतलब zero one two three four five dot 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 till infinite तक, ठीक है, टिल इनफाइनाइट तक, ठीक। और इसके बाद अगर हम सारे के सारे निगेटिव नंबर लें, minus one minus two minus three till infinite तक, ठीक है, माइनस इनफाइनाइट तक, ठीक। ये सारा साइड जो बन के आया हमारे पास वो किसका आया, इंटीजर्स का, मतलब पूर्णांक संख्याओं का। ठीक है, पूर्णांक संख्याएं वे सभी संख्याएं होती हैं जो पॉजिटिव प्राकृतिक संख्याएं, धनात्मक प्राकृतिक संख्याएं तथा निगेटिव प्राकृतिक संख्याओं को मिलाकर जिसमें जीरो को भी शामिल किया जाता है बनती हैं। ठीक है, तो जीरो सहित सारी की सारी धनात्मक प्राकृतिक संख्याएं और ऋणात्मक संख्याएं क्या कहलाती हैं हमारी, पूर्ण संख्याएं कहलाती हैं, इंटीजर्स कहलाती हैं। ठीक है, देखो अगर हम संख्या रेखा पर पूर्ण संख्याओं के निरूपण की बात करें, पूर्ण संख्याओं के निरूपण की बात करें संख्या रेखा पर, तो संख्या रेखा पर हम कैसे निरूपित करते हैं ये देख लेते हैं। मिड मैंने ले लिया, मिड पॉइंट ये ले लिया मैंने, जीरो है कोई हमारा, जीरो जीरो, ठीक है। इसके जीरो के राइट साइड में अगर हम चलेंगे तो पॉजिटिव संख्याओं में चलेंगे one two three फोर, फाइव, सिक्स, ठीक है। और अगर लेफ्ट साइड लेफ्ट साइड में चलेंगे हम तो क्या चलेंगे, निगेटिव चलेंगे, ठीक है। Minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, ठीक है। तो I think पूर्णांक संख्याओं का संख्या रेखा पर निरूपण आपको समझ में आया होगा। मिड में हम क्या रखते हैं, जीरो रखते हैं, और उसके राइट साइड में हम क्या लेते हैं, सारी की सारी पॉजिटिव संख्या, धनात्मक संख्याएं लिखते हैं, और उसके लेफ्ट साइड में सारी की सारी निगेटिव संख्याएं लिखते हैं, ठीक है। तो I think आपको समझ में आया होगा कैसे हम पूर्ण संख्याओं को, पूर्णांकों को क्या करते हैं, संख्या रेखा पर निरूपित करते हैं, ठीक है। इसके बाद आता है निरपेक्ष मान, संख्याओं का निरपेक्ष मान, ठीक है। तो संख्याओं का निरपेक्ष मान क्या होता है उसके बारे में भी देख लेते हैं। निरपेक्ष मान, इसको इंग्लिश में बोलते हैं एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट वैल्यू, ठीक है। निरपेक्ष मान, एब्सोल्यूट वैल्यू। किसी भी संख्या का, चाहे संख्या धनात्मक हो या ऋणात्मक हो, क्या कहलाती है, उसका जो एब्सोल्यूट मान होता है, निरपेक्ष मान होता है, वह संख्या खुद होती है। जैसे अगर हम माइनस फाइव के निरपेक्ष मान की बात करें तो निरपेक्ष मान के लिए, मान के लिए हम मोड का यूज करते हैं। माइनस फाइव को हम किसमें रखते हैं, मोड में रखते हैं, और इसका जो निरपेक्ष मान होगा वो फाइव होगा। मतलब संख्या होती है, किसी भी पॉजिटिव धनात्मक संख्या या ऋणात्मक संख्या का निरपेक्ष मान वह संख्या होती है, ठीक है। जैसे अगर हम फोर की निरपेक्ष मान की बात करें तो फोर को हम किसमें रखेंगे, मोड में रखेंगे, और ये फोर हमारा क्या हो जाएगी, इसका निरपेक्ष मान। अगर हम जीरो के निरपेक्ष मान की बात करें तो जीरो का निरपेक्ष मान क्या होगा हमारा, जीरो होगा, इसको मोड में रखेंगे हम, ठीक है। तो I think आपको समझ में आया होगा कि निरपेक्ष मान क्या होता है, खुद संख्या होती है, उस संख्या के साथ में कोई साइन नहीं आता, ना ही निगेटिव ना ही पॉजिटिव। मतलब ऐसा समझ लीजिए कि किसी भी संख्या का, चाहे धनात्मक संख्या हो या ऋणात्मक संख्या हो, उसका निरपेक्ष मान एब्सोल्यूट वैल्यू हमेशा पॉजिटिव होती है, ठीक है। चलिए आपको ये भी समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अगर नेक्स्ट बात करें हम, नेक्स्ट आती है हमारी परिमेय संख्याएं, ठीक है। परिमेय संख्याएं क्या होती हैं उनके बारे में देख लेते हैं। इंग्लिश में परिमेय संख्याओं को हम क्या बोलते हैं, परिमेय संख्याएं, इसमें बोलते हैं रैशनल नंबर्स, रैशनल नंबर्स, ठीक है। तो रैशनल नंबर्स के बारे में पढ़ लेते हैं। वे सभी संख्याएं, वे सभी संख्याएं, वे सभी संख्याएं जो P upon Q के रूप P upon Q के रूप में लिखी जा सकती हैं, ठीक है, जहां P तथा Q दोनों क्या होंगे हमारे, दोनों पूर्णांक होंगे, एवं Q हमेशा क्या होगा, does not equal to zero, ठीक है, Q हमेशा does not equal to zero होना चाहिए। तो अगर इस तरह की कंडीशन बनती है, कोई भी नंबर हमें ऐसा दिखाई देता तो वो हमारा नंबर क्या कहलाएगा, परिमेय संख्याएं कहलाएंगी, ठीक है। अगर एग्जाम्पल की बात करें हम, जैसे तीन बटे पाँच, ठीक है, तीन बटे पाँच लिखा, ये भी हमारी क्या है, पूर्णांक है, और ये भी हमारी पूर्णांक है, और फाइव मतलब अगर हम इसको p upon q से कंपेयर करें तो p की वैल्यू क्या हो जाएगी थ्री और q की वैल्यू क्या हो जाएगी फाइव। इसका मतलब क्या, q not equal to zero है, ठीक है, और p और q दोनों क्या है हमारे पूर्णांक, ठीक है। सारी की सारी मैंने बताई पूर्णांक क्या होती हैं, सारी की सारी पॉजिटिव निगेटिव जीरो सही संख्याएं क्या कहलाती हैं हमारी, पूर्णांक कहलाती हैं, ठीक है। चलिए एक एग्जाम्पल और ले लीजिए। अगर हम जीरो की बात करें तो जीरो भी हमारा क्या है, परिमेय संख्या है। जैसे जीरो को हम क्या लिख सकते हैं, जीरो अपॉन वन लिख सकते हैं, ठीक है। तो जीरो हमारी क्या है, परिमेय संख्या है, ठीक है। तो ये हम इसको p upon Q के रूप में लिख सकते हैं, जहाँ पे p की वैल्यू हमारी क्या होगी जीरो और q की वैल्यू क्या होगी वन, और ये दोनों क्या हैं, पूर्णांक है, ठीक है। और q not equal to हमारा क्या है, जीरो है। कंडीशन सारी की सारी अप्लाई हो रही है, इसका मतलब ये जीरो भी हमारा क्या होता है, पूर्णांक होता है। कोई भी प्राकृतिक संख्या, प्राकृतिक संख्या जैसे one two three four five six seven, जैसे सेवन ली, ये सेवन क्या है हमारी, ये भी हमारी क्या है, परिमेय संख्या है, क्योंकि सेवन को हम सेवन अपॉन वन लिख सकते हैं और ये पी अपॉन क्यू के रूप में मिलेगी हमें, जहाँ पे Q not equal to zero है और दोनों सेवन और वन दोनों क्या है, पूर्णांक है हमारे, ठीक है। तो I think आपको परिमेय संख्याओं का कॉन्सेप्ट भी समझ में आया होगा कि परिमेय संख्या क्या होती हैं और किस तरीके से हम चेक करते हैं कोई संख्या परिमेय संख्या है या नहीं। परिमेय संख्या हमारी डेसिमल में भी हो सकती हैं। जैसे अगर मैं एक एग्जाम्पल की बात करूं, थ्री बाई टू मैंने लिया तो थ्री बाई टू को हम क्या लिख सकते हैं, point one five, one, one point five लिख सकते हैं। तो ये भी हमारी क्या है, परिमेय संख्या है, ठीक है। तो डेसिमल में अगर कोई नंबर मिलता है तो ये घबरा मत जाना, ठीक है। तो वो भी हमारी क्या होती है, परिमेय संख्याएं होती हैं, ठीक है। तो I think आपको क्लास सही लग रही होगी, अच्छा लग रहा होगा। अगर आपको क्लास समझ में आ रही है और अच्छा लग रहा है तो क्लास को लाइक करना ना भूलें और दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दिया करें, ठीक है। चलिए इसके बाद अगर हम बात करें, कुछ चीज़ें और होती हैं, जैसे अगर मैं आपको बता दूं क्रमागत संख्याएं, ठीक है, क्रमागत संख्याओं के बारे में थोड़ा सा और समझा देता हूं। क्रमागत संख्याएं, ठीक है, क्रमागत संख्या का मतलब है जैसे अगर वन है, वन की क्रमागत संख्या क्या होगी, टू होगी, मतलब इसका मतलब क्या है, परवर्ती संख्या है, क्रमागत संख्या परवर्ती संख्या है। अगर मैंने कोई एक्स संख्या ली तो इसकी क्रमागत संख्या क्या होगी, दूसरी एक्स प्लस वन होगी, ठीक है। जब भी इस टाइप के क्वेश्चन भी बन जा सकते हैं कि तीन क्रमागत संख्याओं का योग निन्यानवे है तो क्रमागत संख्या ज्ञात कीजिए। जैसे कि एक एक्स ली है तो इसकी एक्स प्लस वन की क्या, एक्स की क्रमागत संख्या क्या होगी, एक्स प्लस वन, और एक्स प्लस वन की एक क्रमागत संख्या कितनी होगी, एक्स प्लस टू, ठीक है। जब भी आपसे क्रमागत संख्याएं बोलेगा तो आप इस तरीके से मानेंगे x, x plus one, x plus two, x plus three, x plus four, ठीक है। कितनी भी संख्याएं पूछ ले इसी तरीके से मांगेंगे आपसे। आप अगर आपसे बोलेगा सम क्रमागत संख्याएं, सम क्रमागत संख्याएं, तो सम क्रमागत संख्याओं के लिए आप क्या करेंगे, एक तो x मानेंगे, दूसरी x plus two मानेंगे और तीसरी x plus four मानेंगे, ठीक है। क्यों मानेंगे, क्योंकि आपको पता है सम संख्याएं क्या होती हैं, दो, चार, छः, आठ, दस, दो, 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 इनफाइनाइट तक। जो दो से डिवाइड हों वो सारी की सारी संख्याएं हमारी क्या कहलाती हैं, सम संख्याएं कहलाती हैं, ठीक है। और प्रत्येक सम संख्या में दो का डिफरेंस होता है, इसीलिए हम जब भी क्रमागत संख्याएं मानेंगे तो हम x, x plus two, x plus four, x plus six, x plus eight इस तरीके से मानेंगे, ठीक है। आपसे विषम क्रमागत संख्याओं के बारे में भी बोल सकता है, विषम क्रमागत संख्याएं, ठीक है। विषम क्रमागत संख्या जब भी बोलेगा तब भी हमें ऐसे ही मानना x, x plus two, x plus four, क्योंकि आप जानते हैं कि विषम संख्या क्या होती है, one, three, five, seven, nine, दो, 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 इनफाइनाइट तक, ठीक है। तो प्रत्येक विषम संख्याओं में कितने का डिफरेंस होता है हमारा, टू का डिफरेंस होता है, तो इसलिए हम यहाँ पे भी टू टू का अंतर लेके मान लेंगे, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन अगर आपके यहाँ एग्जाम में बनते हैं तो आप कर लेंगे। ये थोड़ा सा मुझे एडिशनल जानकारी देनी थी आपको। हाँ, थोड़े सा और बता देता हूँ अपरिमेय संख्या क्या होती है। अभी हमने परिमेय संख्याओं के बारे में पढ़ा था, अपरिमेय संख्याओं के बारे में और जान लेते हैं। अपरिमेय संख्याएं, परिमेय संख्याएं क्या होती हैं, जो पी अपॉन क्यू के रूप में लिखी जाती हैं, ठीक है। तो अपरिमेय के लिए जो पी अपॉन क्यू के रूप में नहीं लिखी जाए, ठीक है, जो पी अपॉन क्यू के रूप में नहीं लिखी जाए वो संख्या हमारी क्या कहलाती है, अपरिमेय संख्या कहलाती हैं। जैसे कि जिनका हम स्क्वायर रूट नहीं निकाल सकते, root five, root three, root five, pi, ठीक है, ये सारी की सारी क्या हमारी अपरिमेय संख्याएं हैं, ठीक है। इनका हम क्या नहीं कर सकते, रूट नहीं निकाल सकते, ठीक है। या जो ऐसी जो डिवाइड होती चली जाएं संख्याएं, ठीक है, वो सारी की सारी हमारी क्या कहलाती हैं, अपरिमेय संख्याएं कहलाती हैं, ठीक है। तो I think आपको समझ में आ रहा होगा परिमेय संख्याएं और अपरिमेय संख्याएं क्या होती हैं। चलिए क्वेश्चन के बारे में डिस्कस कर लेते हैं।
ठीक है, किस किस टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं इस चैप्टर से, उसको देख लेते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर वन है आपका, क्वेश्चन नंबर वन है, निम्नलिखित में से प्राकृतिक संख्याओं को छांटिए। तो मैंने बताया प्राकृतिक संख्याएं काउंटिंग संख्याएं भी होती हैं और एक से स्टार्ट होकर टिल इनफाइनाइट मतलब अनंत से आती हैं। ठीक है, तो जीरो हमारी क्या है, प्राकृतिक संख्या है या नहीं? नहीं, क्योंकि जीरो क्या है, पूर्ण संख्या है। ठीक है, प्राकृतिक संख्या में जब हम जीरो को ऐड करते हैं तब हमें क्या मिलता है, पूर्ण संख्याएं मिलती हैं। तो जीरो हमारा प्राकृतिक संख्या नहीं है। तीन सौ तिरपन हमारी प्राकृतिक संख्या है, सात सौ पैंसठ हमारी प्राकृतिक संख्या है, तीन सही एक बटे चार ये क्या हमारी, ये हमारी परिमेय संख्या है। ठीक है, माइनस के सेवन अपॉन एट क्या है, ये भी परिमेय संख्या है, और दो सही तीन बटे चार क्या है, ये भी परिमेय संख्या है। तो यहाँ पे हमारी प्राकृतिक संख्याएं कौन कौन सी हो जाएंगी, हमारी यहाँ पे प्राकृतिक संख्याएं कौन कौन सी हो जाएंगी, प्राकृतिक संख्याएं हमारी हैं तीन सौ तिरपन और सात सौ पैंसठ। ठीक है, I think आपको समझ में आया होगा। क्वेश्चन टू है, आपको दिखाई दे रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी पूर्ण संख्या को, अच्छा निम्नलिखित में से पूर्ण संख्या को छांटिए। तो पूर्ण संख्याएं बताइए, zero one two three four five dot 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 infinite तक, अनंत तक सारी की सारी क्या कहलाती हैं, पूर्ण संख्याएं कहलाती हैं। तो हमें पता है पूर्ण संख्याएं क्या क्या है यहाँ पे। देखो, एक तो सात सौ बासठ तुम्हारी पूर्ण संख्या है, एक दो सौ बावन आपकी तो पूर्ण संख्या है, माइनस के तीन सौ बारह, देखो ये निगेटिव संख्या है, ऋणात्मक संख्या है, मतलब ये पूर्ण नहीं है क्योंकि पूर्णांक है, सारी की सारी पॉजिटिव और निगेटिव संख्या है, जीरो सहित क्या कहलाती हैं, पूर्णांक कहलाती हैं, इसलिए तीन माइनस के तीन सौ बारह पूर्ण संख्या नहीं है। ठीक है, दो सही एक बटे अठारह क्या है, ये हमारी, ये पूर्ण नहीं है, ये परिमेय संख्या है। अठारह हमारी पूर्ण संख्या है, ठीक है, अठारह पूर्ण संख्या है। उसके बाद पैंतीस हमारी पूर्ण संख्या है, माइनस के सैंतीस हमारी पूर्ण संख्या नहीं है, ये पूर्णांक है क्योंकि ये निगेटिव है। ठीक है, मैंने बताया था पूर्णांक क्या होती हैं, सारी की सारी निगेटिव पॉजिटिव जीरो सहित क्या कहलाती है, पूर्णांक कहलाती हैं। पूर्ण संख्या है जीरो सहित सारी की सारी प्राकृतिक संख्या है, zero one two three four five six seven eight nine ten till infinite तक, अनंत तक सारी की सारी क्या कहलाती हैं, हमारी पूर्ण संख्या कहलाती हैं। ठीक है, तो I think ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से समझ में आया होगा। यहाँ पे हमारी पूर्ण संख्या छांटने के लिए बोल रहा था, सात सौ बासठ, दो सौ बावन और अठारह पैंतीस, ये क्या हमारी पूर्ण संख्या है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड के बारे में बात करते हैं, निम्नलिखित में से पूर्ण पूर्णांकों को छांटिए। पूर्णांक छांटने यहाँ पे पूर्णांक क्या होते हैं, सारे के सारे पॉजिटिव और निगेटिव संख्या है जीरो सहित। तो देखो जीरो भी हमारी पूर्णांक है, नौ सौ सात सौ निन्यानवे भी पूर्णांक है, माइनस के माइनस के जितने भी नंबर्स हैं वो भी पूर्णांक होते हैं, पॉजिटिव सारे पूर्णांक होते हैं। तो ये सारी की सारी हमारी क्या है, पूर्णांक है। अभी मैंने बताया था जब मैं परिमेय संख्या बता रहा था कि अगर कोई डेसिमल में मिलती है, दशमलव में कोई संख्या मिलती है, वो भी हम, वो हमारी क्या होती है, परिमेय संख्या होती है। तो इसका मतलब ये क्या है, ये दोनों परिमेय संख्याएं हैं। ठीक है, तो आई आपको समझ में आया होगा। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित में से परिमेय संख्या बताइए। परिमेय संख्या मैंने बताया था क्या होती है, देखो जीरो मैंने बताया था परिमेय संख्या होती है, सेवन मैंने बताया था परिमेय संख्या होती है, क्योंकि जीरो को हम क्या लिख सकते हैं, जीरो अपॉन वन लिख सकते हैं, सेवन को हम क्या लिख सकते हैं, सेवन अपॉन वन लिख सकते हैं। थ्री पॉइंट फाइव मैंने बताया दशमलव में जितनी भी संख्याएं होती हैं वो क्या होती हैं, परिमेय संख्या होती हैं, तो ये भी परिमेय संख्या है। और two point three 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 ये भी हमारी क्या है, परिमेय संख्या है। रूट टू इसका स्क्वायर रूट नहीं निकाल सकते हम, और थ्री इसका भी स्क्वायर रूट नहीं निकाल सकते, ये दोनों हमारी क्या है, अपरिमेय संख्याएं हैं, ठीक है। तो I think आपको समझ में आ रहा होगा परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या को कैसे चेक करेंगे, ठीक। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित में से प्राकृतिक संख्या नहीं है। प्राकृतिक संख्या नहीं है कौन सी बताइए। देखो वन प्राकृतिक संख्या है, वन से स्टार्ट होती है, और सबसे छोटी आपसे प्राकृतिक संख्या पूछेगा तो सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या भी हमारी क्या होती है, वन होती है, ठीक है। और मैक्सिमम अधिक से बड़ी से बड़ी प्राकृतिक संख्या को हम फाइंड नहीं कर सकते क्योंकि अनंत तक चलती हैं वो, उसके कोई भी प्राकृतिक संख्या है उसके एक हमें परवर्ती या उत्तरवर्ती संख्या मिल जाती है उसमें एक ऐड करके, ठीक है। इसलिए हम बड़ी से बड़ी प्राकृतिक संख्या नहीं ज्ञात कर सकते, लेकिन हाँ सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या हमारी क्या होती है, वन होती है। टू भी प्राकृतिक संख्या, इक्यासी भी हमारी क्या प्राकृतिक संख्या है, लेकिन जीरो, जीरो क्या होती है हमारी पूर्ण संख्या, ठीक है। तो इसलिए जीरो यहाँ पर पूर्ण प्राकृतिक संख्या नहीं है, तो इसका आंसर क्या होगा, वन जीरो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित संख्याओं में से पूर्णांक नहीं है। पूर्णांक नहीं है मतलब पूर्णांक क्या नहीं होता, देखो जीरो भी पूर्णांक होता है, सारी की सारी पॉजिटिव संख्याएं पूर्णांक होती हैं और सारी की सारी निगेटिव संख्या पूर्णांक होती है। तो देखो यहाँ पे जीरो भी आया पूर्णांक है, सौ भी पूर्णांक है, तीन सौ पच्चीस भी पूर्णांक है, इनमें से इसका मतलब इसका आंसर क्या हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। I think आपको समझ में आया होगा अच्छे से। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है और आपको कंटेंट अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। जिससे अगर आप लाइक करते हैं तो हमारा मनोबल बढ़ता है और हमारे लिए ऊर्जा का काम करता है वो, ठीक है। वीडियो बनाने का भी मन करता है फिर आपके लिए। चलिए बाकी आप समझदार हैं, ठीक है। चलिए निम्नलिखित संख्याओं में से परिमेय संख्या नहीं है। परिमेय संख्या नहीं है, देखो जीरो मैंने बताया परिमेय संख्या होती है, टू भी हमारी क्या है परिमेय संख्या, क्योंकि टू को हम क्या लिख सकते हैं, टू अपॉन वन लिख सकते हैं, ठीक। फोर, फोर का स्क्वायर रूट निकाल सकते हैं हम, क्या होता है फोर का स्क्वायर रूट टू, ठीक है। तो इसका मतलब टू को हम क्या लिख सकते हैं टू अपॉन वन, तो ये भी हमारी परिमेय संख्या है, लेकिन टू का हम स्क्वायर रूट फाइंड नहीं कर सकते, इसका मतलब रूट टू क्या है हमारी परिमेय संख्या नहीं है, ठीक है। तो I think ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से समझ में आया होगा और ये यूनिट आपकी थर्ड बिल्कुल कंप्लीट हो जाती है यहाँ पे। इससे ज़्यादा आपको यूनिट थर्ड में कुछ नहीं पढ़ना, ठीक है। बस आपको प्रैक्टिस करनी है, जितने क्वेश्चन कराएं इस टाइप के क्वेश्चंस को देखना है और वीडियो को एक बार में समझ में नहीं आती तो दो बार देख लें, ठीक है। बार बार देखें जब तक समझ में नहीं आए, सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। चलिए अगर आपको वीडियो समझ में आई है, वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूलें और वीडियो को लाइक करते हैं, दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें, जिससे कि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए, ठीक है। चलिए मिलता हूँ अगली वीडियो में इसी उत्साह और उमंग के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।